Hello my dear students, I welcome you all to my YouTube channel M Ahmad study circle. आज के इस वीडियो में हम लोग Ratnasagar English Reader Class 8 से एक पोएम पढ़ने जा रहे हैं जिसका टाइटल है the tyger. आपको यहाँ पे दिख रहा होगा टाइगर का स्पेलिंग थोड़ा सा गड़बड़ है, टी I ji E R होता है, लेकिन यहाँ पे पोएट ने T Y G E R use किया है। बेसिकली पोएट के पास एक पोएटिक लाइसेंस होता है जिससे वो इंग्लिश के वर्ड्स को और उसके स्पेलिंग को बदल सकते हैं। जैसे टाइगर को यहाँ पे टाइगर बना दिया गया है, जैसे रियल को रियलियो या ट्रू को ट्रूलियो भी बनाया जा सकता है। तो ये लाइसेंस सिर्फ पोएट्स के पास होते हैं, ठीक है। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि इस पोएट्री के माध्यम से विलियम ब्लेक हमें क्या बताना चाहते हैं। So William Blake wonders at the beauty of creation in this poem. Creation कहने का मतलब संसार की खूबसूरती है ना। इस दुनिया की खूबसूरती के बारे में विलियम ब्लेक इस कविता में बात करते हैं। He asked the tiger a series of questions marvelling at its perfection. Marvelling कहने का मतलब वो टाइगर की खूबसूरती, उसके परफेक्शन को देखकर आश्चर्यचकित रह जाते हैं, हैरान रह जाते हैं और एक टाइगर से कई सारे सवाल पूछते हैं। और वो कैसे सवाल पूछते हैं हम लोग अपने पोएट्री के माध्यम से देखेंगे, ठीक है। सो बेसिकली ये जो पोएम है ये थोड़ा सा बड़ा पोएम है, लेकिन आपके इस बुक में इस पोएम को शॉर्ट करके दिया गया है, इसके कुछ स्टेंजाज को यहाँ पे नहीं दिए गए हैं। तो हमें जो दिया गया है उसको हम लोग पढ़ते हैं और समझने की कोशिश करते हैं। ओरिजिनल में ये पोएम थोड़ा सा और बड़ा है। Tiger tiger burning bright in the forest of the night. यहाँ पे इस फर्स्ट स्टेंजा के फर्स्ट टू लाइन में हमारे ऑथर विलियम ब्लेक टाइगर को एड्रेस करते हैं, टाइगर को संबोधित करते हैं और कहते हैं, टाइगर ओ टाइगर, तुम रात, तुम जंगल में रात के अंधेरे में एकदम आग की तरह जलते हो, आग की तरह चमकते हो। जैसे कि आपको यहाँ पे टाइगर दिख रहा होगा, तो टाइगर का जो कलर होता है वो एकदम डार्क ऑरेंज कलर होता है और ऐसा लगता है ये आग के जलने जैसा दिखाई देता है। तो वहीं हमारे ऑथर कहते हैं, tiger O tiger burning bright in the forest of the night. जंगल में रात में तुम आग की तरह जलते हो। What immortal hand or eye could frame thy fearful symmetry. यहाँ पे दाई का मतलब होगा योर, फियरफुल सिमेट्री कहने का मतलब एक डरावना प्राणी, एक डरावना जानवर। तो वो कौन सा हाथ होगा या वो कौन सा हाँ, वो कौन सा आंख होगा जिसने इस डरावने क्रिएचर को बनाया होगा। यहाँ पे इमॉर्टल किसको कहते हैं? हम इंसान मॉर्टल होते हैं, मरणशील होते हैं, लेकिन जो भगवान होते हैं, जो गॉड होते हैं, वो इमॉर्टल होते हैं, वो हमेशा हमेशा के लिए रहने वाले होते हैं। तो बेसिकली इन दोनों लाइंस के माध्यम से हमारे ऑथर ये कहना चाहते हैं कि भगवान ने तुम्हें बनाया है, भगवान ने इस फियरफुल, इस डरावने क्रिएचर को बनाया है। इमॉर्टल हैंड और आई का अगर मतलब आपको समझना है तो आपको यहाँ पे आना होगा। यहाँ पे बताया गया है the person who created the tiger could not be an ordinary और मॉर्टल बीइंग, कि जिस भी इंसान ने बाघ को बनाया होगा वो एक साधारण इंसान नहीं हो सकता है, वो एक साधारण व्यक्ति नहीं हो सकता है। तो बेसिकली जिस हाथ ने, जिस आँख ने और जिस, अ, जिस पर्सन ने टाइगर को बनाया वो कौन है? वो ऑब्वियसली भगवान है। फिर आगे कहते हैं in what distant deeps or skies burn the fire of thine eyes. तुम्हारी आँखों में जो आग है, तुम्हारी आँखों में जो आग है वो कहाँ से लाया गया है, वो किस नर्क या किस स्वर्ग से लाया गया है। यहाँ पे डिस्टेंट डीप्स और स्काइज कहने का मतलब नर्क और स्वर्ग को रेफर किया गया है। तो तुम्हारी आँखों में जो आग है, भगवान ने उस आग को कहाँ से लाया है, नर्क से लाया है या स्वर्ग से लाया है। Okay, on what wings dare he aspire, on what wings dare he aspire, what the hand dare seize the fire. अब यहाँ पे विंग्स डेयर ही एस्पायर, इसका क्या मतलब होगा, हमें नीचे आना होगा। यहाँ पे बताया गया है how did the creator get close to the tiger, tiger को बनाने वाला टाइगर के पास में कैसे गया होगा, उसकी हिम्मत कैसे की होगी कि वो बाघ के पास जाए और उसे बनाए। डिड ही हैव विंग्स, क्या उसके पास पंख थे। वही बात यहाँ पे बताई गई है, on what wings dare he aspire, what the hand dare seize the fire. मतलब टाइगर को बनाने वाला जो भगवान है वो किस हिम्मत से टाइगर के पास गया होगा, क्या उसके पास पंख थे, और वो, और वो आग जो तुम्हारी आँखों में जलते हैं उसको पकड़ने की हिम्मत किस हाथ ने की होगी, भगवान के किस हाथ ने उस आग को पकड़ने की हिम्मत की होगी जो तुम्हारी आँखों में जलती है, तुम्हारी आँखों में देखने को मिलती है। ओके, अब हमारा इस पोइट्री का लास्ट स्टेंजा हम लोग देख लेते हैं। When the stars threw down their spears. अब देखो when the stars threw down spears, अगर इसका अगर हम लिटरल मतलब समझे तो इसका मतलब होगा जब तारों ने अपने भाले नीचे फेंक दिए थे, लेकिन यहाँ पे इसका मतलब ये नहीं होगा। Stars threw down their spears कहने का मतलब है when the light of the stars shone down, जब सितारों की रोशनी नीचे आई, जब तारों की रोशनी नीचे आई तब क्या हुआ। When the stars threw down their spears and watered heaven with their, with their tears, जब तारों की रोशनी नीचे आई और उन्होंने अपने आंसुओं से स्वर्ग को भर दिया। Did he smile his work to see, तो क्या भगवान ने अपने काम को देखकर स्माइल किया। भगवान ने जो क्रिएचर, जो प्राणी, आई मीन टाइगर को जो बनाया था उसको देखकर क्या भगवान रहे थे। Did he who made the lamb make thee. क्या ये वही भगवान हैं जिन्होंने मेमने को बनाया, उन्होंने ही तुम्हें बनाया? क्या ये वही भगवान है जिन्होंने तुम्हें बनाया और जिन्होंने मेमने को बनाया, जिन्होंने बकरी को बनाया? क्या ये दोनों भगवान एक हैं? है ना। यहाँ पे इस लाइन के माध्यम से हमारे ऑथर कहना चाहते हैं कि भगवान एक साथ एक डरावनी चीज़ को भी बनाता है और एक डरने वाली चीज़ को भी बनाता है। एक मेमना एक टाइगर को देखकर डर जाता है। फिर हमारे ऑथर वही पहले वाले स्टेंजा के कुछ लाइंस को दोबारा रिपीट करते हैं और कहते हैं, tiger tiger burning bright in the forest of the night, what immortal hand or eye dare frame thy fearful symmetry. और इसको लिखा गया है विलियम ब्लेक के द्वारा। ठीक है, मैं एक बार फिर से इस पोएट्री को थ्रू आउट पढ़ने की कोशिश करता हूँ, आप सब भी मेरे साथ पढ़ने की कोशिश कीजिएगा। Tiger tiger burning bright in the forest of the night, what immortal hand or eye could frame thy fearful symmetry? In what distant deeps or skies burn the fire of thine eyes? On what wings dare he aspire? What the hand dare seize the fire? When the stars threw down their spears and watered heaven with their tears, did he smile his work to see? Did he who made the lamb make thee? Tiger, tiger, burning bright in the forest of the night, what immortal hand or eye dare frame thy fearful symmetry? Written by William Blake. तो इस तरह से हमने इस पोएट्री को काफ़ी से काफ़ी अच्छे से पढ़ लिया और समझ लिया। इस पोएट्री का एक्सप्लेनेशन कैसा लगा आप लोग मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं एक नए चैप्टर के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।